नमस्कार, मेरा नाम आनंद कमलेश त्रिपाठी है। आप Bindaas Bhojpuriya पर मुझे देख रहे हैं। दोस्तों, हमारे साथ अरविंद अकेला Kallu, थोड़े लंबे समय के बाद ये Interview आप देखने जाएंगे। सर, बहुत सबसे पहले तो बहुत प्यारे, बड़े शानदार, बहुत ही जबरदस्त लग रहे हैं आप।
बहुत बहुत धन्यवाद और जितने दर्शक हमें देख रहे हैं सबको सादर प्रणाम।
अरविंद अकेला Kallu जी की नई फिल्म आ रही है, फिल्म का नाम है प्यार का देवता, रिलीज पर है सर, कुछ बताइए।
आज वर्ल्ड वाइड रिकॉर्ड्स भोजपुरी से हमारी फिल्म की ट्रेलर लॉन्च हुई, जिस फिल्म का नाम है प्यार का देवता, और अगले महीने आप लोग के नज़दीकी सिनेमाघरों में भी ये सिनेमा होगी। हम बहुत ही प्यारी, जैसे कि हर लोग बोलते हैं, मैं भी वही लाइन दोहराऊंगा, क्योंकि मैं ये नहीं बोलूँगा कि ऐसा है वैसा है, कुछ अलग कुछ हट के आप लोगों को देखने को मिलेगा और कुछ नया कॉन्सेप्ट, कुछ सस्पेंस। जैसा कि सभी लोग बोलते हैं कि हम बैठते सब कहानी बता देते, नहीं, उस फिल्म में ऐसा नहीं है। आप बैठ के सारा आपको फिल्म देखना पड़ेगा, इसके बाद आप स्टोरी बता पाएंगे। एक ऐसा स्टोरी है। मैं भी खुद पहली बार जब सुना था और जब कर रहा था तो फिर मेरे को भी थोड़ा बहुत कन्फ्यूजन था, लेकिन जब पूरी फिल्म की डबिंग की तब हमको भी समझ में आया। तो इसके लिए आपको पूरी फिल्म देखनी पड़ेगी, लेकिन इसके पहले आप लोग ट्रेलर देखिए।
अच्छा, अब तक जो रेस्पॉन्स है ट्रेलर का वो कैसा है अरविंद? अब तक जो जिन लोगों ने ट्रेलर देखा वो क्या कहते हैं? ट्रेलर देख के आपको किसी तरह की कोई प्रतिक्रिया, कोई रिएक्शन, कोई एप्रिसिएशन मिला?
जी, जब सुबह रिलीज हुआ, थोड़ा सा मैं लेट तक सोया रह गया, लेकिन जैसे मोबाइल ऑन किया बहुत सारे लोग का मैसेज आया, बहुत अच्छा, बहुत अच्छे लग रहे हो। कुछ लोग का ये भी आया कि थोड़ा सा गाना, एक दो गाने थोड़ा सा ज़्यादा हैं। देखिए, जो पॉजिटिव और निगेटिव हम दोनों बोलते हैं, तो मैं आप सबको बताना चाहूँगा कि भोजपुरी में एक्शन और गाने, एक्शन खास करके लोग भूल गए थे। जितने भी हमारे भी दो तीन ऐसे ट्रेलर आए हैं जिसमें एक्शन नहीं था, क्योंकि परि-, हर फिल्म का एक अलग कॉन्सेप्ट होता है। तो इस फिल्म में एक्शन भरपूर है, तो लोग खुश हैं कि चलो अब एक्शन फिर से आ रहा है। तो फुल पाँच छः एक्शन है इस फिल्म में और एक्शन से लोग ज़्यादा खुश हैं। और दूसरी ये कि इसमें लुक मेरा बहुत प्यारा लग रहा है, लोग को पसंद आ रहा है।
अच्छा, लेकिन ये एक्शन से दूरी क्यों थी बीच में?
आ, एक्शन से दूरी इसलिए भी थी कि लॉकडाउन के बाद से आ, थिएटर, आ, थिएटर ओपन नहीं थे, आ, थिएटर में लोग जाते नहीं थे, तो टीवी पे सिनेमा आती थी या लोगों के यूट्यूब पे लॉन्च होती थी, तो लोग बोलते थे कि पारिवारिक सिनेमा बनाने, और कुछ लोग का इल्ज़ाम था कि भोजपुरी में बहुत ज़्यादा अश्लील पिक्चरें बन रही हैं, ताकि वैसा कुछ नहीं है, सेंसर से पास होता है तब हमारी फिल्में थिएटर में या टीवी पे दिखाई जाती हैं। तो लोगों ने एक से बढ़ के एक पारिवारिक फिल्म बनाई। ऐसा भी नहीं है कि पारिवारिक में एक ही पैटर्न चल रहा है, लोगों ने अच्छे अच्छे कॉन्सेप्ट पे फिल्म बनाए। तो आ, हम ये नहीं बोलेंगे कि साउथ का एक्शन जैसा हम अपने फिल्म में डालेंगे, उनका एक अलग जॉनर है, हमारा एक अलग जॉनर है, हमारे दर्शक अलग हैं, उनके दर्शक अलग हैं। लोगों को ये फिल्म पसंद आएगी, जो उनको, जो उनका डिमांड होता है। हम लोग भी जहाँ जाते हैं तो भैया कॉमेडी चाहिए, एक्शन चाहिए, फुल गाने चाहिए, एक स्टोरी चाहिए, सबसे बड़ी बात है स्टोरी चाहिए। तो इस फिल्म में ये आप लोग को देखने को मिलेगा।
अच्छा, आपने कहा कि गाने थोड़े से ज़्यादा हैं, शायद ये, ये एक मसला है।
आजकल गानों पे वैसे भी ज़्यादा ध्यान दिया जा रहा है। खैर
नहीं, फिल्मों में गाने के ऊपर ध्यान नहीं दिया जाता है, फिल्म में स्टोरी के ऊपर ध्यान दिया जाता है। जितने भी अभी जितनी फिल्में बन रही हैं सब लोग स्टोरी पे ध्यान दे रहे हैं। जितने भी कंटेंट आ रहे हैं आज के समय में, लोग मतलब आप, मैं बोलना चाहूँगा आपके माध्यम से कि लोग बोलते हैं कि भोजपुर में एक ही जैसा सिनेमा बनता है, ऐसा नहीं है। एक से बढ़ के एक सिनेमा आ रहा है, अलग अलग कंटेंट पे हमारी सिनेमा बन रही है। आप लोग पहले फिल्मों को पूरा देखिए, ट्रेलर से ये आकलन मत लगाइए कि नहीं यार एक ही जैसी है। आप लोग पूरे सिनेमा को देखिए, पूरे फिल्म को देखिए, तब आप लोगों को समझ में आएगा कि ये हमारी फिल्म है। और भोजपुरी में बहुत बदलाव हो गया है। अब एक पहले भी अच्छी फिल्में आती थी, ऐसा नहीं है। जब मनोज तिवारी जी ससुरा बड़ा ससुरा बड़ा पैसा वाला बनाए थे, उसमें भी लोगों का प्यार मिलता नहीं रहुआ रिक्शा वाला, चाहे हमने भी फिल्में की है दिलवर, आवारा बलम, प्यार तो होना ही था। तो अब एक से बढ़ के और बढ़िया बढ़िया सिनेमा आ रही है।
अच्छा, वैसे आ, आपने ये कहा कि भाई जो गाने हैं गानों पर ध्यान बहुत ज़्यादा नहीं दिया जा रहा है, लेकिन बहुत सारे लोग ये समझ रहे हैं कि आजकल जो एक्टर्स हैं बेसिकली आप जैसे जो इस्टेब्लिश लोग हैं जिनका बड़ा नाम है, singer singer plus singer turn actor जो हैं, वो गानों को ज़्यादा अहमियत शायद दे रहे हैं।
singer singer plus actor. देखिए बोलेंगे तो किसी किसी को बुरा भी लग सकता है, अच्छा भी लग सकता है। जब हम सिंगर होते हैं तो लोग बोलते हैं ये कौन क्या होता है, अरे स्टार सिंगर हैं। लेकिन जब हम फिल्मों में आते हैं तो कौन आया है, हीरो आ रहा है। तो जो एक टैगलाइन मिलता है हम लोग को सिंगर प्लस हीरो का, तो वो जब फिल्म रिलीज होती है या फिल्म थिएटर में जाती है, सुपरस्टार लोग जो बोलते हैं, हम तो आज तक ये नहीं बोले कि हम वो स्टार हैं ये स्टार हैं, हम आज तक दर्शकों के प्यारे बन के रहे हैं। तो जब फिल्म आती है तो जो हीरो का टैगलाइन मिलता है, जो तगमा मिलता है, वो बहुत बड़ी बात है। बहुत कम लोगों को मिला है, बहुत लोगों ने कोशिश की है, कोशिश करते भी हैं, लेकिन हीरो बहुत कम लोगों के ऊपर आता है कि हीरो अरविंद अकेला या हीरो जो भी जितने लोग इंडस्ट्री में। तो हम फिल्म को ही उतना ही तवज्जो देते हैं जितना एल्बम को देते हैं। हाँ, हम जहाँ से आए हैं उसको भी नहीं छोड़ सकते हैं। हमारी पहचान एज ए सिंगर ही हुई है, प्लस एक्टर हुई है। तो पहले हमारे लिए गायकी है, फिर फिल्म है, लेकिन दोनों का अलग अलग है। मैं तो इस साल सावन में आठ ही नौ सॉन्ग गाया हूँ, तो मैं अपना जानता हूँ, बाकी लोगों को नहीं जानता हूँ। सबकी अलग अलग सोच है, सब अलग अलग तरीके से मार्केटिंग करते हैं। मैं कम गाता हूँ।
ज़्यादा गाने आने के पीछे की एक वजह यह है कि म्यूज़िक कंपनियां ज़्यादा बढ़ गई हैं फिलहाल, ये एक वजह है इसकी।
नहीं, ये ये सच्चाई है। म्यूजिक कंपनियाँ बहुत ज़्यादा हो गई हैं। म्यूजिक कंपनी के साथ साथ यूट्यूब चैनल बहुत ज़्यादा हो गए हैं। कंपनी अलग होती है, कंपनी अगर देखा जाए मिला जुला के तो आठ दस ही हैं, बाकी जितने सारी जैसे चैनल हुई, चैनल से फिर कंपनी होती है, ऐसा नहीं तो चैनल बहुत ज़्यादा आता है। अब जैसे आप ही हैं, एक हम आपको भाई बोलते हैं और आपने एक चैनल या कंपनी ओपन की और आप बोले कि Kallu भाई आपसे इतना अच्छा संबंध है तो एक गाना दीजिए, तो एक महीने में कम से कम हमारे जानने में दो कंपनियां रोज़ ओपन हो रही है, तो अगर दोनों को नहीं देंगे तो रिलेशन ख़राब हो जाएगा। तो ये भी एक हो सकता है कि गाने ज़्यादा आ रहे हैं। और अभी खास करके जितनी भी बड़ी बड़ी हिंदी की कंपनियाँ थी उन लोग का झुकाव अभी भोजपुरी में हो रहा है, ये खुशी की भी बात है। तो वो लोग आ रहे हैं तो उन लोग के लिए भी गाना चाहिए, हर कलाकार को चाहिए। तो जो इस्टेब्लिश सिंगर हैं वो कुछ ज़्यादा गाना गा रहे हैं।
तो ऐसे तो कई लोग ये कहते हैं कि ऐसे तो म्यूजिक इंडस्ट्री बनकर रह जाएगी, भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री होगी ही नहीं, क्योंकि अरविंद अकेला फिल्म करेंगे, गाने गाएंगे आठ।
जब मैं फिल्म करता हूँ तो केवल फिल्म करता हूँ। आप मेरे जितने भी डायरेक्टर हैं अगर उनसे आप पूछेंगे, अगर वो मेरे डेट लेते हैं बीस दिन की, पच्चीस दिन की, तो मैं एक दिन ना उसमें एल्बम के लिए निकालता हूँ, ना ही मैं गाना गाने जाता हूँ, ना ही सेट पे मैं शूटिंग करता हूँ। फिल्म करता हूँ तो केवल फिल्म करता हूँ, और जब एल्बम करता हूँ तो केवल एल्बम करता हूँ, दोनों को मिक्स मैच नहीं करता हूँ। तो मैं मैं कम करता हूँ। मैं महीने में मेरे पाँच छः सॉन्ग सात सॉन्ग रिलीज हो गए। मैं हाँ, सीजनली जैसे सावन हुआ, देवी गीत हुआ, इसमें आठ नौ मैं गाता हूँ। तो पहले भी तो सीडी जब आते थे तो आठ नौ दस सॉन्ग तो सॉन्ग रहते ही थे।
एक बार ऐसे मैं Interview कर रहा था अरविंद, दिनेश लाल यादव निरहुआ का, तो उन्होंने कहा कि जब हम आ, सिंगर बेसिकली एक स्टेप होता है, जब हम पहले सिंगर के तौर पे आते हैं, उसके बाद हम अगली कक्षा में जाते हैं, अगली क्लास में जाते हैं जो कि एक्टर है, तो फिर हम उसके बाद ग्रेजुएशन से फेल होके या फिर नौवीं आठवीं सातवीं की तरफ क्यों आ जाएं? जब हम एक बार हमने अपनी पढ़ाई पूरी कर ली, जब हम एक बार ग्रेजुएट हो गए, हम एक्टर बन गए, तो फिर वो हमें पीछे आने की ज़रूरत क्यों पड़ जाती है?
देखिए, मैं भैया का बहुत सम्मान करता हूँ इस इंडस्ट्री में। अगर आ, आ, सबसे ज़्यादा मतलब प्यार करता हूँ एज ए एक्टर तो दिनेश लाल यादव जी को, और वो अगर कुछ बोले हैं या अगर वो कुछ स्टेटमेंट दिए तो बहुत कुछ सोच समझ के दिए होंगे। आ, अगर वो बोले हैं तो इस चीज़ पे हम सारे सिंगर लोग को आ, सोचना चाहिए। मैं ये नहीं बोलूँगा कि उन्होंने बहुत गलत बोला है, सोचना चाहिए। लेकिन अभी जो ट्रेड चल रहा है, देखिए सच्चाई यही है कि जो चल रहा है, अगर उसमें आप भले भीड़ है लेकिन एक अपना अलग से लाइन बना के अगर आप नहीं चलेगा तो आप बैक हो जाइएगा। लॉकडाउन में फिल्में बंद थी, लोगों ने एल्बम स्टार्ट किया, लॉकडाउन से ही शुरुआत हुई है तो एल्बम शुरू हुआ। किसी ने दस गाया, किसी के पास नहीं था तो दो ही तीन सॉन्ग आए, उस समय से एल्बम हावी हुई है फिल्मों पे। लेकिन अब धीरे धीरे अब धीरे धीरे फिल्म का अच्छा मार्केटिंग हो रहा है, अब फिल्म थिएटर में जा रही हैं, तो हो सकता है कि सारे जो सिंगर हैं सारे लोग अब थोड़ा कम गाएंगे। मैं ये नहीं बोलूँगा कि नहीं गाना चाहिए, कम गाना चाहिए। मैं भी कोशिश करता हूँ, लेकिन अब क्या करें, दबाव रहता है म्यूजिक कंपनियों का। जो फिल्म की कंपनियाँ थी, आप तो सिंगर लोग को बोल दिए, फिल्म की कंपनियाँ केवल पहले फिल्म रिलीज करती थी, आज वो लोग भी एल्बम कर रही है, तो कैसे उनको छोड़ दें। फिल्म वो ले तो एल्बम भी तो उन्हीं कहा के ना। बेटी अगर वो लेते हैं, फिल्म क्या होता है, बेटी है, अगर बेटी वो लेंगे तो एल्बम बेटा होता है, बेटा भी तो वही लेंगे ना।
जो आवाज़ पीछे से सुन रहे थे आप, वो मेरी नहीं थी, मैं नहीं बोल रहा था, वो गुरु योगेश कुमार मिश्रा जी की आवाज़ थी। इंडियन फिल्म एकेडमी में हम बैठे हुए हैं।